अपिसोड 3 की शिरुवात वहीं से होती जहां पिछला अपिसोड खतम हो था लिगोन तेउल से कहता है कि मैं तुम्हे अपने रानी की रूप में एकसेप्ट करता हूँ तेउल कहती है अब तुमने मुझे रानी बना दिया क्यों मैं तुम्हे इन दो दिनों में इतना ज़्यादा पसंद आ गई या अब भी तुम वो नॉंसेंस बाते कर रहे हो लिगोन कहता है कि मैं सीरियस हूँ मैंने अपनी दिल की बात पूरे सिंसेरिटी के साथ तुम्हें बताई लेकिन तेउल तब उसकी बाते सुन इरिटेटी हो जाती है तो उसे कहती है कि ठीक है फिर चलो दिखाओ मैं कौन से देश की रानी हूँ देखती हूँ आज तुम्हारी वो दूसरी दुनिया कहाँ पर है लेकिन तेउल तो उसकी और कोई बकवास नहीं सुनना चाहती थी इसलिए वो जाने लगती है क्योंकि यहाँ पर बहुत ठंडी भी थी तो लिगोन उसे अपना कोट पहना देता है और पूछता है कि तुम्हारे उस डिटेक्टिव दोस्त का नाम क्या है तो हमें यहाँ पर पता चलता है कि शिंजे तेउल को अपने हाई स्कूल टाइम से ही लाइक करता है पर यह भी उन्ही लड़कों की कैटिगेरी में आता है जो दोस्ती ने भानी के चकर में साही टाइम पर अपनी फिलिंग्स नहीं बता पाते और उस लड़की के लाइफ में सेकेंड लीड बनकर रह जाते हैं इसे फ्रेंड जोन भी कहा जाता है इधर किंग्नम आफ कोरिया में सनी को रॉयल पैलिस में जॉब मिल जाती है एक रिपोर्टर की जहां उसका काम था लिगॉन के बारे में लिखे हुए सारे आर्टिकल्स को चेक करना अगर कभी कुछ नेगटीब छपा तो उन सारी सिचुइशन को हैंडल करना तो काफी दिनों से राजा की कोई कवर नहीं थी इसलिए कुछ गॉसिप शुरू हो जाते हैं उनका राजा लिगॉन अभी नेवी ऑफिसर्स के साथ है तो दायमा जोयों को बुलाती है और उसे तेवल की आडी कार्ट देते हुए कहती कि इस लड़की के बार में सब कुछ पता करो तो जोयों उन्हें बताता है कि राजा साब ने मुझे पहले इस लड़की के बार में बताया था पर मुझे इस लड़की के बार में कोई भी इंफर्मेशन नहीं मिली तो दायमा बता थी कि 25 साल पहले उस इंसिडेंट के बाद से ही लड़की की आडी कार्ट मिली थी बतानी वो अब इसे ढोनने के लिए कहां गये होंगे इधे रिपब्लिक आफ कोरिया में तेयूल को पता चलता है कि लीगॉन का डियने किसी भी मिसिंग् चाइल्ड के डियने से मैच नहीं करता यानि कि लीगॉन के बार में आप बिच भी पता नहीं चल सकता जिससे तेयूल तो हैरान रह जाती है कि बिना किसी identity card के League on South Korea में कैसे रह रहा है तो वो League on से मिलने जाती है जहां थोड़ी drink करने के बाद उससे पूछती कि सच बताओ कि तुम हो कौन और क्या तुम सच में किसी दूसरी दुनिया से आये हो League on कहता है कि मैं तुम्हें कितनी ही बार बता चुका हूँ कोई और भी है जो उस जादू दर्वाजे को यूज कर सकता है ऐसा मुझे लगता है तो तेउल से उसकी दुनिया के बार में और सारी बाते पूछने लग जाती है तो League on से अपनी दुनिया की Korean सामराजी की history बताने लग जाता है जिससे तेउल फिर से किसी novel की कहानी समझ लेती है और कहती की अच्छी कहानी बना लेते हो तुम League on कहता की क्या तुमें इतना सब कुछ करने के बाद भी बिलीव नहीं हुआ मेरे बार में तुमें इस दुनिया में कुछ भी information नहीं मिली ना fingerprint से ना DNA से तो क्या अभी तुमें यकीन नहीं है लेकिन तेउल को अभी उसकी बात पर बिलीव नहीं था तो दोनों यहां से चले जाते हैं League on अपने गोड़े को देखने के लिए तेउल के घर जग जाता है इधर Kingdom of Korea में जो यॉंग League on के गायब होने से पहले ही कि उसके बातों के बारे में याद करने लगता है जाएक बार League on ने उसे कहा था कि उसे 25 साल पहले League on के मौत की autopsy report पर doubt है क्योंकि उसमें लिखे हुए details में कुछ गरबर थी इससे League on को काफ़ी time से ही शक था कि 25 साल पहले लीरीम की जो dead body मिली थी वसली गदा लीरीम नहीं था ये सब याद करके जो यॉंग समझने की कोशिश करता है कि League on कहां जा सकता है वहीं दे Republic of Korea में रात को बारिश और बिजली कड़कने लगती है तभी League on के पीट में काफ़ी जादा pain होने लगती है अब ऐसा क्यों होता है ये हमें कहानी में आगे पता चलेगा अगले दिन इदे तेवल की कार रास्ते में खराब हो जाती है तो अपने घर पर dad को call लगाती है लेकिन call League on पिक करता है क्योंकि वो अपने घोड़ी को देखने के लिए वहाँ पर गया हुआ था तेवल इसे अपने कार खराब होने के बार में बताती है तो League on उसे थोड़ा सा वेट काने के लिए कहता है और बताता है कि वो अभी वहाँ पर आ रहा है थोड़ी देर में League on यहाँ पर पहुँच जाता है पर तेवल की और जाते ही वह अचानक से सब कुछ रुख जाता है League on अपने आसपास देखता है कि सब कुछ एकदम थमसा गया है सिर्फ वो खुद अभी मूव कर सकता है इसलिए वो तेवल के करीज ब्याकर उससे देखने लगता है पर थोड़ी देर में सब कुछ नॉर्मल हो जाता है तेवल तो अचानक से उससे अपने इतने पास देकर डर जाती है League on उसे कहता कि क्या तुमने फिल गया कि अभी यहाँ सब कुछ रुख गया था क्योंकि लीरीम ने दूसरी दुनिया का दर्वाजा खोला था और वो Kingdom of Korea में गया था जहांपर वो एक Bookstore में गया था जहां का ओनर लीरीम के लिए ही काम करता है जो लीरीम को ख़बर देता है कि राजा League on पैलेस में नहीं है जिससे हमें समझाता है कि पैलेस में भी लीरीम का कोई स्पाय है जिससे उसे League on के बारे में सारी information पता चलती है इतर League on भी समझ चुका था कि कोई और भी है जो दूसरी दुनिया में travel कर सकता है और उसी के पास इस बांसूरी का दूसरा हिस्सा है जिससे League on समझ जाता है कि लीरीम जिन्दा है क्योंकि उसके पास ही बांसूरी का दूसरा हिस्सा था दनेधर हम लीरीम को देखते हैं जो कि अपनी एक आर्मी तयार कर रहा था League on से fight करने के लिए ताकि वो League on के पास से बांसूरी का दूसरा हिस्सा भी हासिल कर सके इतर तेउल की टीम को एक investigation करने के लिए भीजा जाता है जहां कुछ गुंडों के साथ इनका पंगा हो जाता है लेकिन तब ही वहाँ पर go on पहुंच जाता है और वो अकेले ही सब की धुलाई कर देता है तेउल उसे पूछती की तुम यहां कैसे आए League on उसे बताता है की मैं पूरी station गया था तुमारी गाड़ी लोटाने वहाँ से मुझे पता चला की तुम लोग इधर हो इसलिए मैं यहां पर आया और शुकर मनाओ की मैं यहां पर आया बढ़ने तुम दोनों की अज बैंड बजने वाली थी तो तीनों यहां से लंच करने के लिए जाते हैं जहां से शिंजे को कुछ काम से जाना पड़ता है तो लीगोन तेउल से कहता है की क्या तुम आज बहुत सारा काम है लेकिन क्यूं पोच रहे हो बैंबू फोरेश्ट में पहुँच गया था जहां इस बार उसके पास बांसुरी होनी की वज़े से दूसरी दुनिया का दर्वाजा खुल जाता है और लीगोन अपनी दुनिया में चला जाता है और दूसरी दुनिया का दर्वाजा खुलने की वज़े से इस दुनिया में टाइम रुख जाता है, जिसे लीरिम फिल करता है, जिसे लीरिम को समझने में देड नहीं होती, की जो दूसरी दुनिया ट्रावल कर रहा है, वो ली गौन है और वो अपनी दुनिया में लौट चुका है, इधर Kingdom of Korea में जोंग को ख़बर मिलती है, कि राजा से जितना हो से के उतना लेट करनी के लिए कहती है और उसकी काफी दिर तक चेकिंग कराती है पर कुछ दिर बादी वो अंदर चली आती है पर दायमा उसे रोकने लग जाती कि तुम्हें ऐसे बिना परमिशन के राजा साब के आफिस में नहीं जा सकती पर प्राइम मिनिस्ट कराता है और उसके कोट से डायमन्स को गायब देखकर तायमा तो और जादा भड़कने लगती है तो लिगानोंने समझा भुजा कर रेष्ट करनी के लिए भेज देता है इधर तेवल को लिगान एक दो दिन से दिखाए नहीं देता है तो वो सोच में होते है कि क्या वो सच की ही यादा रही थी वहीं तो दूसरी दुनिया में तेवल भी लाइबरेरी में ही बैठी होती है और वो भी अपने सामने लिगान को ही इमाजिन कर रही थी क्योंकि अभी काफी दिन बीच चुके थे और इतने दिनों में एक बार भी लिगान उसे नहीं दिखा था जिसके अरेश्ट कर लेता है लब का उनर शिंजे से कहता है कि तुम्हारी मॉम भी यहां की रेगुलर कस्टमर है तब तो उनको भी अरेश्ट करना चाहिए तो शिंजे अपनी मॉम को सुदारने के लिए उन्हें भी अरेश्ट करने का ओडर दे देता है जिससे वो खुद भी पैलेस की खबर मिलती थी, जो पैलेस में काम करने वाली एक लेडी, एक किताब के अंदर खबर दे कर जाती थी, और वो लेडी शिंजे की माम की हमशकल थी, जिसको इस मिस्टीरियस बच्चे ने भी देखा था, इधर तेउल को पता चलता है, कि उसने लीगॉन के पास से जो वो चेक करने के लिए बैंबो फॉरेस्ट की और चली जाती है, और अपने आप से कहती कि क्या वो सच में चला गया, इधर लीगॉन भी तेउल को काफे मिस कर रहा था, पर जो योंग ने लीगॉन के आसपास इतनी सिक्योरिटी टाइट कर रखी थी, लीगॉन तो पैलेस स में गया था जहां तुम्हारा भी हम शकल है, और उसका नाम योंसोप है, और लेफटिन जोंग तेउल भी उस दुनिया में है, लेकिन जोंग तो उसकी बात पर बिलीवी नहीं करता, और कहता है कि आपको डॉक्टर को दिखानी की जरूरत है, मैं भी दायमा को बता कर आता जिनने जो योंग दे कर हैरान होता है, तो वो रोयल डॉक्टर को बुलानी के लिए चला जाता है, पर तबी लिगोन अपनी चाड़ी और जैकेट पर उनकर निकल जाता है, इधर तेउल को उसका नया आइडी कार्ड मिलता है, जिसकी इशुइंग डेट थी 11 नवंबर 2019, ये देकर तेउल तो हैरान होती है, क्योंकि लिगोन ने भी तो से यही कहा था, कि उसके पास तेउल की आइडी है, जो उसे 25 साल पहले मिली थी, और उसकी इशुइंग डेट थी 11 नवंबर 2019 की, इसलिए तेउल काफी शॉक्ड होती है, तबी उसे कॉल आता है लिगोन का, जो उसे मिलने के लिए घर पे बुलाता है, तो तेउल जल्दी से उसके घर चली आती है, जहां लिगोन को इतने दिन बात दे कर हैरान थी, उससे पूछती कि तुम कहा गये थे, लिगोन कहता है, मैंने बताया था न कि मैं अपनी दुनिया जा रहा हूँ, तेउल पूछती कि ये कैसे हो जकता है, तो मैं कैसे पता, लिगोन कहता है कि अगर तुम देखना चाहती हो, तो फिर चलो मेरी दुनिया, शायद तब जाकर तुम्हें मेरी बातों पर बिलिव हो जा, एउल के ती चलो फिर अगर इस बार जूट कहाना तो बहुत बुरा होगा, तो दोनों राजा साब के साथ किसी लड़की को देकर हैरान थे, वहीं तेवल भी जोयों को देकर एकदम शॉक्ड रह गए थी, तबी वो लिगोन को शॉकिंगली पूछती है कि ये तो यूंसप है, लिगोन कहता है मैंने कहा था ना, तो तेवल लिगोन के और शॉकिंगली देखती ह बड़ बने को आइ सब्सक्रवार नाते है कि वहीं जल लिगोन के साथ किसी लाजा बहार प्सेंगली देखती है झाल झाल